Hello everyone, I hope you are very joyful. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग story लेकर आया हूँ, ठीक है। इसे पढ़ करके आप इंग्लिश बोलना सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं इसे। नेवर स्टील, जिसका अर्थ होता है कभी चोरी मत करो, ठीक है। Stealing is a big sin, इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब है कि जो चोरी करना बहुत बड़ा पाप है, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्टीलिंग में I N G लगा हुआ, I N G. तो जब किसी वर्ब में I N G लगाते हैं तो उसका क्या मतलब होता है, और जब वर्ब में I N G नहीं रहता है तो उसका क्या मतलब होता है, ठीक है। तो इसे समझते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है P L A Y, play. Play का अर्थ होता है खेलना, ठीक है। लेकिन स्पोकन में हम प्ले को प्ले नहीं बोलते हैं। यहाँ पे प्ले में जब हम बोलते हैं, जैसे कि किसी को हम बोल दें कि प्ले, तो इसका मतलब वो खेलना नहीं समझेगा, वो समझेगा इसका मतलब खेलो। क्या समझेगा? खेलो। यानी स्पोकन में जो प्ले है वो खेलो हो गया है, ठीक है। जैसे आप किसी को बोलेंगे प्ले तो वो समझेगा कि खेलो। कम यानी आओ, गो जाओ, ये हो गया है स्पोकन, ठीक है, क्योंकि ये एक वर्ब है। खेलना क्या है? एक वर्ब है, तो इसका मतलब ये हो गया। लेकिन हमको ये बोलना है, खेलना बोलना है, ठीक है। क्या बोलना है? खेलना बोलना है। तो इसके लिए हमें स्पोकन में क्या करना पड़ता है? I N G लगाना पड़ता है। जैसे P L A Y I N G, तो ये क्या हो गया है? प्लेइंग। इसका मतलब होता है खेलना, ठीक है। किस चीज़ में? स्पोकन में, ठीक है। तो जैसे ही बोलेंगे आप खेलना, जैसे कि खेलना आसान है, प्लेइंग इज ईजी, ठीक है, आप ये बोल रहे हैं। उसी प्रकार से यहाँ पे लिखा गया है stealing is a big sin, मतलब चोरी करना। आप ये बोलना चाहते हैं कि चोरी करना, तो चोरी करना क्या है? एक बहुत बड़ा पाप है, ये, ये हो गया है, ठीक है। उसके बाद अब आगे चलते हैं। I hope आपने ये इसे समझा होगा, ठीक है। इन अ स्मॉल विलेज, इसका मतलब है एक छोटे से गांव में, यहाँ पे कोमा लगा हुआ है। देयर लिव्ड टू फार्मर्स, यानी दो किसान रहते थे। नाम क्या है? रंचो एंड संचो। फार्मर का नाम है रंचो एंड संचो, दोनों फार्मर का। हुज फार्म्स, फार्म मतलब खेत, ठीक है। हुज मतलब जिसके, यहाँ पे हुज का मतलब क्या हुआ? जिसके। फार्म्स, फार्म्स मतलब खेत। Were next to each other, next, next to each other, इसका मतलब होता है एक दूसरे के बगल में। नेक्स्ट टू ईच अदर का मतलब होता है एक दूसरे के बगल में है। बोथ हैड कॉर्न, बोथ का मतलब होता है दोनों, दोनों के खेत में क्या था? कॉर्न। कॉर्न का मतलब होता है मक्का, ठीक है, corn. Fields and the corns were now almost ready. अब यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि अब जो है ये जो मक्का है अब ऑलरेडी मतलब तैयार हो चुका है, ठीक है, उसमें भुट्टा लग चुका है।
Sancho got some evil idea in his head. Sancho के संचो के दिमाग में एक आइडिया आया। गॉट मतलब एक आइडिया आया। एविल, एविल मतलब होता है बुराई। क्या होता है? बुराई, यानी ऐसी आइडिया जो दूसरों के लिए बुरा है, ठीक है, या बुराई का ही एक आइडिया है। In his mind, in his mind का मतलब होता है उसके दिमाग में। ही वांटेड, वो चाहा, to steal some of the corn, वो क्या चाहा कि कुछ चुरा लेते हैं। स्टील, स्टील मतलब चोरी करना, ठीक है, स्टील चुरा लेते हैं। Some of the corn, corn मतलब मक्का चुरा लेते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ कॉर्न कॉब्स, कॉर्न कॉब्स का मतलब होता है, कॉब्स का मतलब होता है भुट्टे, ठीक है, ये जो भुट्टा है उसको कॉब्स कहते हैं, ठीक है, भुट्टे यानी बहुवचन हो गया है कॉब्स, और कॉब मतलब भुट्टा। फ्रॉम रंचोस फील्ड, यानी संचो के दिमाग में एक बुराई भरा आइडिया आया कि उसके खेत से हम चुरा लेते हैं। क्या चुरा लेते हैं? कॉब्स यानी भुट्टे चुरा लेते हैं। दैट नाइट, उस रात, दैट नाइट उस रात, ही टुक हिज सन, अपने बेटे को ले गया, टुक ही मतलब अपने बेटे को ले गया, हिज सन विद हिम अपने साथ, to hold his bag in order to fill it with Rancho's corn cobs. किस चीज़ के लिए? तो अपने बेटे को साथ में ले गया है कि उसको जो भुट्टा तोड़ को तोड़ करके वो देगा उसे बैग में भरना है, यानी वो जो थैला लेके गया था उस थैले में उसे रखना है, उसका काम था। He looked in all directions to check that nobody was watching them. उसने देखा, लुक मतलब उसने देखा, ठीक है, इन ऑल डायरेक्शंस सभी दिशाओं में देखा, टू चेक देखने के लिए, चेक करने के लिए, दैट नोबडी मतलब कि, दैट मतलब कि, कि कोई आ तो नहीं रहा है, वाज वॉचिंग कोई देख तो नहीं रहा है, देम, देम मतलब उसे, किसको, इसे, इसे कोई देख ना, ऐसा ये सोच रहा था कि कहीं कोई देख नहीं रहा है, तो इसीलिए उसने सभी डायरेक्शन में देखना शुरू कर दिया। देन जस्ट उसके बाद, कहे कि जस्ट उसके बाद, बिफोर स्टार्टिंग द जॉब यानी काम शुरू करने से पहले, यानी चोरी करने से पहले, he told his son to watch, उसने कहा हिज सन अपने बेटे को, टू वॉच देखना या देखो, out whether someone was watching, कहा कि बाहर तुम देखते रहो कि कोई आ तो नहीं रहा है, कोई देख तो नहीं रहा है, वॉचिंग देम एंड इमीडिएटली और तुरंत ही, द सन सेड और सन यानी बेटा ने कहा, hey father he is watching us, कह कि पिताजी वो देख रहा है, ही इज वॉचिंग वो देख रहा है।
सैंचो वाज स्केयर्ड, स्केयर्ड का मतलब होता है डरा हुआ, यानी डर गया। कौन देख रहा है? To death and all his energy drained. He is watching us. Sancho was scared to death and all his energy drained. उसके बेटा ने जैसे ही कहा कि देखो वो देख रहा है, तो वो डर गया, डरा हुआ था, ठीक है, डर गया, ठीक है, किस चीज़ के लिए? डेथ, यानी उसके अंदर मृत्यु का भय आ गया, इसीलिए हिज एनर्जी, उसका जो एनर्जी है वो सूखा पड़ गया, यानी drained. He asked his son, उसने पूछा अपने बेटे से, हु वेयर, कौन कहाँ, हु वेयर मतलब कौन कहाँ, कहाँ से आ रहा है। द सन सेड, बेटे ने कहा, isn't God watching us from above, कह रहा है कि क्या भगवान नहीं देख रहा है ऊपर से। सेंचो, यहाँ पे एबव लिखा हुआ मतलब ऊपर से। संचो फेल्ट असेम्ड, संचो को बड़ा शर्मिंदगी महसूस हुआ। He realised his mistake and decided not to steal again. उसने महसूस किया अपनी गलती को, ठीक है, जैसे उसने उसका बेटा जो बोला है कि देखो भगवान हमें देख रहा है चोरी करते हुए, जबकि कोई देख भी नहीं रहा था, तो उसे अपनी गलती महसूस हुआ और उसने निर्णय लिया, डिसाइडेड टू नॉट स्टील मतलब अब वो फिर से चोरी नहीं करेगा। अगेन का अर्थ होता है फिर से। यस करा कि हाँ, दोज हु स्टील, वो व्यक्ति जो चोरी करना चाहता है, try to make sure that nobody else is watching, but, but is it true that nobody is watching. कह कि वो व्यक्ति जो कोशिश करता है कि कोई नहीं देख रहा है, नोबडी एल्स मतलब कोई नहीं देख रहा है, इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए कि हमें कोई नहीं देख रहा है, कि हाँ वो चलो ठीक है, वो कह रहा है कि हाँ नहीं देख रहा है, वो सच है, ठीक है। Is it true that nobody is watching, ठीक है, कोई नहीं देख रहा है। He can not lie to himself, लेकिन वो खुद तो देख रहा है ना, वो खुद को झूठ नहीं कह सकता है। हिमसेल्फ मतलब खुद को, लाई मीन्स झूठ, वो खुद नहीं कह सकता खुद को कि हम झूठ बोल रहे हैं, खुद को झूठ नहीं बोल सकता है। And as the boy in the story said, जैसा कि बच्चा ने इस कहानी में कहा, ठीक है, क्या कहा कि भगवान हमें देख रहा है। ही इज ऑलवेज वॉचिंग, कौन? वो भगवान जो है हमेशा देख रहा है। As, as God is omnipresent, omnipresent का क्या अर्थ होता है? इसका मतलब होता है सर्वव्यापी, यानी सभी जगह है, जैसा कि बच्चा ने बताया। ही वॉच, वो देखते हैं, what is happening where, where मतलब कहाँ क्या हो रहा है वो सभी को देख रहा है, कहाँ पे क्या चल रहा है ये भी देख रहा है। He knows even the thoughts in our minds, वो ये भी जानता है कि हमारे दिमाग में कौन से विचार चल रहा है, ठीक है, कौन? गॉड। Stealing is एन एविल, चोरी करना एक बुराई है। The end of evil is bad. The end का मतलब होता है अंत, यानी बुराई का अंत भी बहुत बुरा होता है। Stealing is a small और big things is all the same, चाहे चोरी छोटा हो या बड़ा हो सभी बराबर हैं। A thief who steals small things today can be a thief of bigger things tomorrow. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि एक चोर जो स्टील्स मतलब चोरी करता है छोटी चीज़ों की, टुडे यानी आज, कैन बी अ थीफ वो हो सकता है, क्या हो सकता है? अ बिगर थीफ, एक बड़ा चोर हो सकता है, टुमारो यानी आने वाला कल में, टुमारो मीन्स आने वाला कल में। There comes a day he thinks he may not get caught, ठीक है, वो कह, वो ये सोच रहा है कि आज हम नहीं पकड़ा सकते हैं, कॉट मतलब नहीं पकड़ाएँगे, ऐसा वो सोचता है चोर। सो, इसीलिए ही डेयर्स, डेयर्स मतलब वो निडर है, डेयर्स मतलब साहसी है, निडर है। He dares for, for more and more, और वो जब ये बात सोचता है कि हम नहीं पकड़ा सकते हैं तो वो अधिक से अधिक चोरी करने के लिए साहसी हो जाता है, ऐसे चोर। द अल्टीमेट यानी अंततः रिजल्ट इज सोरो, और अंततः क्या होता है, इसका जो रिजल्ट होता है वो कष्टों में बदल जाता है। सोरो मीन्स कष्ट। वन शुड कीप अवे, कह रहा है कि दूर रहना चाहिए, कीप अवे एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है दूर रहना चाहिए। फ्रॉम सच थिंग्स, इस प्रकार की चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए। These things spoil our lives, spoil का अर्थ होता है खराब करना, इस प्रकार की चीज़ें हमें हमारी जीवन को खराब कर देता है। You live your life once, और एक बारी फिर से आप अपने जीवन को शुरू कर सकते हैं। If you go on wrong paths, यदि आप गलत रास्ते पर चलते हैं, देयर इज ओनली सोरो, ठीक है, वहाँ पे क्या होता है, केवल कष्ट होता है, सोरो मीन्स कष्ट, and sorrow, sorrow and sorrow मतलब कष्ट ही कष्ट होता है। अहिड आगे, लेटर रिपेंटेंशन, इसका अर्थ होता है, रिपेंटेंशन का अर्थ होता है पछतावा, ठीक है, बाद में पछतावा होती है कि हम क्यों इस रास्ते को चुन लिए थे। इज ऑफ नो यूज, इसका कोई यूज भी नहीं था। द स्ट्रेट पाथ यानी सीधा रास्ता, straight path of truth and honesty is the real path of life. जीवन के सबसे सीधा रास्ता क्या है? ट्रूथ एंड ऑनेस्टी, इसका मतलब सच्चाई और ईमानदारी, यही एक सच्चा रास्ता है। It will Head to happiness, sorry, it will lead to happiness and thus it will be our real moral life. और यही ट्रूथ और ऑनेस्टी ही है हम, हमारे हैप्पीनेस के कारण, यही हमारे, हमारे अंदर हैप्पीनेस बनाए रखता है। ठीक है, दस का अर्थ होता है इस प्रकार, it will be our real moral life, इस प्रकार का हमारे मोरल लाइफ होनी चाहिए, यानी कि नैतिक मूल्य इस प्रकार का होना चाहिए। That's all, thank you so much.